अलवीदा चक्दीब सहाब, अलवीदा, किस शब्द में कहूँ, एक छोटा मोड़ा कॉमेडी में नहीं के नाते यही कहूँगा, कि कॉमेडी का बच्पन, कॉमेडी की जवानी, और कॉमेडी का बुड़ाबा, आपकी शकल में हमने तीनों को खोती है, अपने करियर की शिरुवात की थी, बुट पॉलिश फिल्म से, उसके बाद पुरी जवानी ही आप लोगों को हसाते रहें, और इवन जब आप बुजरुग होएं, बुड़ा तो नहीं कहूँगा, जब बुजरुग होएं, तो आपने हमें नए कॉमेडी को बच्चों की तर आशिरवात दिया, हमारी फिल्म भाउनाओं को समझोगा, मुरत आपने किया तो मुझे याद है, अच्छी तरह से, उसके बाद बॉंबी टुगवा में हमने, हमारी खुसकिसमती के आपके साथ काम करने का मौका मिला, ऐसे लेजंडरी कलाकार के साथ, बहुत कुछ सीखने मिला, हमेशा हसमुक, हमेशा कुछ न कुछ प्रेरना देते रहते थे आप, एक दो टीवी शो में भी आपके साथ परफॉर्म करने का मौका मिला, मैं तो अपने आपको इतने में ही बड़ा भागे चले समझता हूँ, कि इतने बड़े आसमान के सामने, मुझे उस छत्रशा में खड़ने का मौका मिला, जगदिव साब, आपने दुनिया को इतना हसाया, इतना अलग-अलग करेक्टर में हसाया, चाहे सुर्मा भॉपाली बोलू या अलग-अलग तरीके कितने भी आपने करेक्टर के अप प्रडूसर रहे, डिरेक्टर रहे, एक्टर रहे, कॉमीड अधिव साहब, यह आपका जीवन है, यह पूरी तरह से हमारे लिए किताब है, एक गाइड है, जिससे हम सब आने वाले कॉमीडियन्स, और हम सब आपके शागिर्द, कॉमीडियन्स, और एक्टर, तमाम एक्टर, प्रेरना लेते रहेंगे, और फिर तो बात तो वही है कि, गलाकर अपने काम के जरी हमेशा जिन्दा रहता है, आप हमेशा हमेशा हमारे दिलों में रहेंगे, अपने काम के जरी हमें प्रेरना देते रहेंगे, जग्दिव साब बहुत हसाया है आपने आपको मालिक स्वर्ग में जन्डत में आपको हसता हुआ आला मुकाम दे और आप हमेशे हसते रहे क्योंकि आप डिजर्व करते हैं कि आपने धर्थी को बहुत हसाया अब आप आस्मान को हसायेंगे और आस्मान में उपर आला मालिक आपको बहुत आला मुकाम देगा क्योंकि आपने हमेशा खोशियां बाटी है, आसी बाटी है, किसी को खुल के हसाना इससे बड़ी अबादत नहीं, किसी के दिल को दुखाना इससे बुरी अबादत नहीं, आपने बहुत अबादत की, बहु में शामें पेरना देता रहेगा लब यू सर लब यू